Namskar dosto, ramkailash दोस्तों, pratapgarh blogs चैनल में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों हम बात करूंगा भिंडी का बीज ठंडी सर्दी के मौसम में अंकुरित करने में हमें कितना समय लग गया। आप दोस्तों देख पाएंगे हल्का जो है अंकुरित शुरुआत हो चुका है अंकुर आने का। देख लीजिए ये रहा, जितने भी बीज हैं सभी में दोस्तों आपको देखने को मिलेगा कि हल्का जो है आँखा यानी अंकुरित फूट गया है। तो हम इसे किस तरह से कर पाए ठंड के सीजन में, सबको दोस्तों इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए, वीडियो को लाइक कर दें। ऐसा ही वीडियो देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन आल पे क्लिक करें ताकि हमारा हर वीडियो आपको मिलता रहे। आपके मन में कोई सवाल सुझाव रह जाता है नीचे कमेंट ज़रूर करें। जो दोस्तों बात आती है कि इसे अंकुरित किस तरह से हम ठंडी के सीजन में कर सकते हैं। ऐसा दोस्तों देखने को मिलता है कि ठंडी के सीजन में अंकुरित हो पाना बहुत दिक्कत वाला काम होता है, जो कि दोस्तों हमें लगभग इसे आज चार दिन हो गया। अंकुरित करने से पहले दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी आपके पास बीज है उसे पानी में लगभग चौबीस घंटे भिगोना होगा, क्योंकि दोस्तों इसका जो परत होता है ऊपर का बहुत जो है कठोर होता है। इसके अंदर जब तक पानी अच्छी तरह से नहीं भीनेगा, यानी ये कठोर होता है। अगर हम इसे एक दिन भिगोने के बाद अगर करते हैं तो जर्मिनेशन नहीं हो पाता है। जिसके लिए हमें लगभग चौबीस घंटे तक पानी में भिगो रखना है। उसके बाद हमें इसको जो है पानी से निकाल लेना है। हमने दोस्तों जिस तरह से किया है वही तरीका हम आपको भी बताऊंगा। इसे चौबीस घंटे के बाद पानी में भिगोने के बाद निकाल लेना है। निकालने के बाद दोस्तों इसको जो है एक कपड़ा, जैसे आप देख पा रहे हैं सूती कपड़ा है, इस सूती कपड़े को ले लेना है और इसके अंदर आप चाहे तो कंपोस्ट ले सकते हैं या तो गोबर खाद हो सड़ी हुई, पूरी तरह से भुरभुरी हो, तो जितना ये है बीज है उसका डबल जो है आपको, या डबल या तीन गुना इसके अंदर गोबर खाद जो सड़ी हुई हो या कंपोस्ट हो इसमें मिला देना है। मिलाने के बाद दोस्तों ये ध्यान रखना है जो भी कंपोस्ट आप मिलाएं या गोबर खाद मिलाएं थोड़ा नमी होनी चाहिए अंदर। अगर नमी नहीं है तो आप हल्का जो है पानी डालकर नमी बना सकते हैं।
और जो भी गोबर खाद हो उसको पूरी तरह से भुरभुरी बना लें। भुरभुरी बनाने के बाद इसकी जो है गठरी बांध देना है, यानी इसको बांध देना है। बांधने के बाद दोस्तों जो भूसा आता है, हमारे इधर गेहूं का जो भूसा होता है, तो वहाँ पर क्या है, इसको दबा देना है अंदर। ये दोस्तों आज चौथा दिन है, चौथे दिन पर ये हल्का अंकुरित आया है। और शायद इसे एक दिन और रख देते तो इसमें बहुत बढ़िया से जमाव हो जाता। तो दोस्तों आप लोग को दिखाने के लिए, बताने के लिए सिर्फ हम इसे जो है आज निकाले हैं। देखिए दोस्तों हल्का अंकुर शुरू हो चुका है। और आप लोग भी दोस्तों इसी तरह से अपने जो भी बीज भिंडी का लगाना चाहते हैं, ये अगेती खेती करना चाहते हैं, तो आपके लिए दोस्तों काफ़ी बेहतरीन होगा, काफ़ी बढ़िया होगा। आप लोग भी इसी तरह से अंकुरित कर पाएंगे और कर सकते हैं। हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। Thank दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए।